हेलो, JAI HIND दोस्तों। अम्मा यार बताओ कैसा लगा? एक नंबर है ना, एकदम लाजवाब यार। पता, स्पेशली जब आप किचन में होते हो ना तो आपको खुद की तारीफ़ खुद ही से करनी पड़ती है, किचन कमांडो। तो आज हम बनाएंगे Egg biryani, वो भी साउथ इंडियन स्टाइल में, यूनिक तरीके से, ठीक है। इसके लिए हमें बहुत ढेर सारा प्याज चाहिए होगा। याद रखना दोस्तों, प्याज बिरयानी, अच्छा कोई भी बिरयानी आप बना रहे हो, ठीक है, फ़र्क नहीं पड़ता, नॉन वेज चिकन बिरयानी या फिर मटन बिरयानी या फिर Egg biryani, प्याज बिरयानी की जान होती है। तो इसमें बिल्कुल हाथ तंग मत रखना आप लोग, ओके। तो प्याज को अच्छे से भूनेंगे। सबसे पहले थोड़ा सा घी और थोड़ा ज़्यादा घी, उसके बाद तेल, और अच्छे से ट्रांसपेरेंट होने तक भूनेंगे। उसके बाद हम लोग टमाटर ऐड करेंगे और उसके बाद थोड़ा लिड क्लोज़ करके 2 मिनट के लिए रखेंगे। फिर मसाले ऐड करेंगे सारे जितने अपने पास मसाले। उसके बाद मेरा favourite part Maggi masala, as usual आप लोग जानते हो, ठीक है। उसके बाद चला दो, मिक्स कर लो, नमक ऐड कर दो। नमक एंड में थोड़ा ऐड करना, ठीक है, नमक थोड़ा एंड में ऐड करना। सबसे important black pepper. South Indian dishes में ब्लैक पेपर बहुत यूज़ होता है, इसलिए ब्लैक पेपर बहुत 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 इम्पॉर्टेंट है, do not skip. अच्छा, क्या आपको पता है, ऐसा कहा जाता है कि बिरयानी Persia से ओरिजिनेट हुआ था। जी हाँ दोस्तों, it was originated in Persia and was brought to India by Mughals. और जी आधा काम मेरा यहाँ हो चुका है कंप्लीट। अब ऐड करेंगे अंडे। देख रहे हो टमाटर और प्याज का मिक्सचर कितना परफेक्टली हुआ है ना। अंडे ऐड करके थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करके धनिया, आप इसमें और एडिशनल पुदीना ऐड कर सकते हो, हरा कटा हुआ मिर्च ऐड कर सकते हो, डिपेंड्स ऑन you, ठीक है। अब राइस रेसिपी शुरू करते हैं। थोड़ा सा रिफाइंड या तेल लेके उसमें थोड़ा सा घी ऐड करेंगे और फिर अपने स्पाइसेस ऐड करेंगे। स्पाइसेस को अच्छे से थोड़ा सा भुनने देंगे। उसके बाद 1 मिनट बाद अपना राइस, सोक्ड राइस ऐड करेंगे, जो कि 30 मिनट्स पहले मैंने पानी में डाल के रखा था। और ये राइस छोटे दाने वाला आप राइस लीजिएगा Egg biryani में, तो ही अच्छा लगेगा।
उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट, ये जो मिक्सचर मैंने तैयार किया था उसमें दही और नींबू ऐड कर लीजिएगा, तो ये एक बिरयानी को एक एडिशनल खट्टा वाला फ्लेवर देता है, जो कि बहुत अच्छा एक रिच फ्लेवर इनरिच करता है स्वाद को, राइट। इधर अपना चावल भी हो गया फ्राई, देख रहे हो, ओए होए क्या ही मस्त, बहुत अच्छा स्मेल था दोस्तों, बहुत अच्छा, बिलीव मी। और उसके बाद एक लेयर नीचे लगा के उसके बाद अपना जो एक कड़ी है उसको हम लोग एक लेयर बीच में लगाए, फिर उसके ऊपर एक और लेयर चावल का। उसके बाद जो पहले से ही मैंने प्याज भुन रखा था उसे और धनिया के साथ गार्निश करेंगे। थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर सकते हैं तो it's very good. आप दूध में केसर डाल के भी ऐड कर सकते हैं। और पानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, थोड़ा ज़्यादा अमाउंट में पानी आप लोग ऐड करिएगा ताकि नीचे से चावल सटे नहीं या पेन बेस में जो वो सट जाता है वो ना हो। और एक चीज़ शेयर करनी थी कि बिरयानी जो है ना वो persian word Birian से लिया गया है। आपको मैंने बताया कि बिरयानी Persia से ओरिजिनेट हुआ था, राइट। तो बिरयानी जो है वर्ड वो persian word Birian से लिया गया है, जिसका नाम है fried before cooking. है ना इंटरेस्टिंग। अब ये देखिए भाई साहब, ये देखिए, ओए होए, ट्रस्ट मी, बहुत बहुत यमी था। खाने में तो मज़ा ही आ गया। मैं तो जितना मुझे भूख था उससे ज़्यादा मैं खा लिया था एक्चुअली में। तो ऐसा नहीं करना चाहिए वैसे, जितना भूख है उतना, जितना मन करे उतना ही खाओ, लेकिन बना इतना टेस्टी था। ये देखिए कैसा लग रहा है बताइए। अच्छा लगे तो like, comment, share, subscribe channel को, और बस प्यार देते रहिए इस वीडियो को। Thank you.